तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click और आज हम बात करने वाले हैं Pose library के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Animation को आसान करने के लिए Blender ने हमें दो तरह की Pose library दे रखी है। सबसे पहली हमारी आती है single use pose library. Single use pose library वो लाइब्रेरी होती है जिसमें हम कैरेक्टर के अलग-अलग तरह के पोज सेव कर सकते हैं, जैसे कि चलना, उठना, बैठना। इस तरह के जो पोज हैं वो हम एक बार अपनी लाइब्रेरी में सेव करके रख सकते हैं और Animation करते समय जब हमें इनकी ज़रूरत पड़ती है तो बड़े आसानी से एक क्लिक पे हम इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंगल Pose library मोस्टली उन कैरेक्टर्स के लिए इस्तेमाल होती है जिन पे बहुत ही डिटेलिंग में काम किया जाता है और नंबर में वो बहुत कम होते हैं। तो Animation करते समय जो भी हमारा मेन कैरेक्टर होता है उसकी डिटेलिंग में Animation करते टाइम हम इस Pose library का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंगल यूज Pose library केवल एक ही कैरेक्टर के लिए इस्तेमाल होती है, उसमें इस्तेमाल होने वाले पोज को हम किसी दूसरे कैरेक्टर में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके से दूसरी हमारी आती है multi use pose library. Multi use pose library pose mode में ही हमें एक ऑप्शन में मिलती है और इसकी मदद से भी हम अलग-अलग तरह के पोज इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका थोड़ा सा आउटकम ये है कि हम इसमें थंबनेल का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि एक ही कैरेक्टर में बनाए हुए पोज को हम अलग-अलग दूसरे कैरेक्टर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए जहाँ पे हमारे बहुत सारे कैरेक्टर होते हैं और हमें बहुत जल्दी-जल्दी काम करना होता है, वहाँ पे हम इस मल्टी यूज Pose library को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमें बहुत ही आसान पड़ती है। तो ये था हमारा Pose library का इंट्रोडक्शन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सबसे पहले देखते हैं कि सिंगल यूज Pose library किस तरीके से बनती है और किस तरीके से काम करती है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Blender ने जब अपना वर्जन 3.0 लॉन्च किया था तो उस टाइम पे उसी वर्जन से उसने एक मूवी बनाई थी जो कि एक शॉर्ट मूवी है जिसका नाम है Sprite Fright. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके इसको देख सकते हैं। इसमें हमारा एक कैरेक्टर है जिसका नाम है एली। तो एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले एली जो है इसको एनिमेट करने के लिए जो पोज बने हैं उसकी मैं फाइल आपको यहाँ पे दिखाई देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो कैरेक्टर एली है वो यहाँ पे मौजूद है और उसके यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पोज बनाए गए हैं जिसकी मदद से उसको एनिमेट किया गया है मूवी के अंदर। एक और चीज जो मैं आपको बताना चाहूंगा, जब भी हम फेस रिग का इस्तेमाल करते हैं और इसके फेशियल एक्सप्रेशन बनाते हैं तब हमें ये लाइब्रेरी बहुत ज़्यादा काम में आती है। इसकी आंख, नाक, मुंह वगैरह को अगर हमें एनिमेट करना है तो हम आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें अलग-अलग तरह के पोज दे रखे हैं इसके चेहरे के। यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो इसका जो पोज है वो बड़े आसानी से हम यहाँ पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं और अपनी Animation में इनको इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो इस एग्जाम्पल को आप भी अपना डाउनलोड करके देख सकते हैं फाइल को। तो ये जो फाइल है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसको आप भी वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद में आपको इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे फाइल दे रखे हैं जो ब्लेंडर में अब तक की जितने भी मूवीज बनी हैं उनके सीन आप यहाँ पे डाउनलोड करके देख सकते हैं कि वो यहाँ पे किस तरीके से बनाए गए थे। लेकिन एक वार्निंग मैं आपको देना चाहूंगा कि जिनके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन आई फाइव से कम है और ग्राफिक्स कार्ड नहीं उसमें इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो इनको डाउनलोड ना करें। बहुत ही ज़्यादा स्टैंडर्ड लेवल के हार्डवेयर में बनी होती है, इस वजह से ये आपके सिस्टम में हैंग होने लगेगी। कुछ फाइल इसमें डायरेक्टली क्लिक करने पर इंस्टॉल हो जाएंगी और कुछ फाइल इसमें ऐसी हैं जिनको इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आप जब क्लिक करेंगे तो किसी दूसरी विंडो पे ये इस तरीके से यहाँ पे आ जाएंगी और नीचे की तरफ आपको ये डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा। इस पे आप क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से इनकी रिगिंग यहाँ पे इस्तेमाल की गई है और किस तरीके से ये कैरेक्टर को एनिमेट किया गया है। तो वापस से आ गए हैं हम अपने ब्लेंडर की स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कैरेक्टर को मैंने रिग किया हुआ है। रिगिंग का प्रोसेस मैं ऑलरेडी आपको दो वीडियो में पहले बता चुका हूँ। इसके लिए आप एपिसोड नंबर में देख सकते हैं किस तरीके से मिक्सिमो की मदद से हम रिग करते हैं, या फिर मेरा पिछला एपिसोड जिसमें मैंने ये वाला जो मेरा रिग है वो रिगिफाई की मदद से किया गया है। एपिसोड नंबर 41 में आपको पता लग जाएगा किस तरीके से मैंने ये यहाँ पे रिगिंग की है। तो यहाँ पे हमारा एक कैरेक्टर है, इसकी हम यहाँ पे अलग-अलग तरह की Pose library जनरेट करके देखेंगे प्रैक्टिकली और देखेंगे इसको किस तरीके से यहाँ पे एनिमेट किया जाता है। इसके अलावा ये जो मैं यहाँ पे फाइल इस्तेमाल कर रहा हूँ ये बहुत ही लाइट है, इसको मैं अपने कम्युनिटी टैब में डाल दूंगा। तो जो लोग मेंबर हैं मेरे केवल वो ही इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये बहुत लाइट फाइल है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं किस तरीके से हम यहाँ पे Pose library को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरे पास जो रिग है वो मुझे यहाँ पे सेलेक्ट करनी है और यहाँ आपको जो ऑप्शन है इसमें आपको जाना है पोज मोड में। Pose library में आने के बाद में सबसे पहला जो काम मुझे करना है वो इसमें एन बटन दबाना है। इसमें मुझे एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है Animation टैब। ये Animation टैब सिर्फ आपको Pose library में मिलेगा और कहीं पे ये आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये मेरी सिंगल यूज Pose library यहाँ पे आ चुकी है और इसमें मुझे एक ऑप्शन दे रखा है जिसका नाम है क्रिएट पोज असेट। तो सबसे पहले जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे नीचे की तरफ मुझे एरर आ जाएगा जिसका नाम है नो की फ्रेम्स वर फाउंड। इसका रीजन ये है कि इसमें हमें सबसे पहला जो काम करना है वो इसकी जितनी भी रिग है इसको पूरी रिग को सेलेक्ट होना चाहिए, तभी ये मेरा यहाँ पे क्रिएट पोज असेट यहाँ पे काम करेगा। तो ए बटन दबा के मैं पूरी रिग को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ और अब मैं अगर यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा पोज तो जनरेट हो गया है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे बना हुआ नहीं आ रहा है। और नीचे एक ऑप्शन आ रहा है पोज नेम, पोज का मैं कुछ भी नाम दे सकता हूँ, F R O N T front. तो इस तरह की जो एरर है वो आपको स्टार्टिंग में आएंगी, आपको वन बाय वन आपको समझना है कि आपको वहां पे क्या करना है। इस फाइल में आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे थंबनेल बने हुए हैं, लेकिन यहाँ पे मैं जैसे इसको क्रिएट कर रहा हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पे पोज तो बन के आ रहा है, लेकिन उसमें मुझे पता नहीं लग रहा है कि उसका जो थंबनेल है वो किस टाइप का है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी हम यहाँ पे पोज बनाएंगे उसके लिए यहाँ पे एक कैमरा मुझे सेट करना पड़ेगा और कैमरा सेट करने के बाद जो भी चीज़ मुझे कैमरे में दिखाई देगी वो मैं यहाँ पे क्रिएट Pose library में उससे थंबनेल बना सकता हूँ। और कैमरा सेट करने के लिए सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट मोड में वापस जाना पड़ेगा और यहाँ पे मैं शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा और यहाँ पे ले लेते हैं एक मेरा कैमरा। कैमरा लेने के बाद इसको यहाँ पे मैं कंट्रोल ऑल्ट जीरो से सेट करूंगा और वी बटन दबा के इसको फ्रंट पे इस तरीके से यहाँ पे सेट कर। कैमरा सेटिंग पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, एपिसोड नंबर 37 और 38 में जाके देख सकते हैं किस तरीके से इसकी सेटिंग करते हैं। तो कैमरा सेट करने के बाद जीरो बटन दबाएंगे, वापस से अपने कैमरे मोड से वापस आएंगे और इसमें जो रिग है उसको सेलेक्ट करके वापस से चलते हैं अपने यहाँ पे पोज मोड में। और अब मैं यहाँ पे देख सकता हूँ अगर मैं जीरो बटन दबाऊंगा तो ये मेरा इस तरीके से कैमरे में दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले इसके फ्रंट का मैं यहाँ पे पोज क्रिएट करूंगा। तो यहाँ पे मेरी जो रिग है वो यहाँ पे सेलेक्ट होनी चाहिए और जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा क्रिएट पोज असेट पे, अब आप देखेंगे कि मेरा जो पोज है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो पोज है वो यहाँ पे क्रिएट तो हो चुका है, लेकिन वो यहाँ पे कुछ और कलर में मेरे पास में आ रहा है। तो इसमें जो ये हमारा थंबनेल बन के आ रहा है ये हमारे कैरेक्टर के कलर पे डिपेंड करता है। जब भी हम कोई कैरेक्टर डिजाइन करते हैं या कैरेक्टर को इंपोर्ट करके अपने ब्लेंडर में लेके आते हैं, तो जब हमारी ये Pose library उसके कलर को सपोर्ट नहीं करती है तब ये हमारा इस टाइप का थंबनेल बन के आता है। और मेटेलिक जो इसमें हमारा जो व्यू पोर्ट है इस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो ये इस टाइप का जो थंबनेल है उसको यहाँ पे बना रहा है। तो इस तरह की प्रॉब्लम आपके साथ में आ सकती है। कभी-कभी हमारा जो Pose library है वो हमारे कलर को यहाँ पे सपोर्ट नहीं करता है, इसीलिए मैंने ये जानबूझ के इस टाइप के कैरेक्टर को यहाँ पे रखा है। अब इसमें जो थंबनेल है उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं या फिर हमें अगर यहाँ से इसको डिलीट करना है तो किस तरीके से डिलीट करेंगे, आइए सबसे पहले इसको देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी चीज अगर हम यहाँ पे जनरेट करते हैं उसको डायरेक्टली यहाँ से एडिट या डिलीट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी हम पोज के थंबनेल बनाते हैं वो हमारे एसेट लाइब्रेरी में जाके सेव हो जाते हैं और अगर हमें उनको कुछ एडिट करना है तो हमें अपने एसेट ब्राउजर में जाना पड़ेगा। एसेट ब्राउजर में जाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे ऊपर की साइड में जाना है, प्लस का बटन आते ही यहाँ पे इसको विंडो को दो विंडो में कन्वर्ट कर लेते हैं, जिसमें एक में हमारा कैरेक्टर मौजूद है और दूसरे में हम यहाँ पे एसेट ब्राउजर जो आपको सबसे लास्ट में मिलेगा यहाँ पे इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऊपर की साइड में आप देख सकते हैं एक एडिट का बटन आ रखा है। तो यहाँ पे हम इसको अगर डिलीट करना चाहते हैं तो राइट क्लिक लेंगे इस पे और क्लियर एसेट पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये थंबनेल मेरा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। फिर से अगर मुझे पोज क्रिएट करना है, मैं सिंपली इस पर क्लिक करूंगा। आप देख सकते हैं नीचे नो की फ्रेम्स वर फाउंड का एक एरर आ रहा है। इसका मतलब ए बटन दबा के मैंने इसकी रिग को सेलेक्ट नहीं किया है। इस पे मैं क्लिक करके एक थंबनेल यहाँ पे जनरेट कर लेता हूँ। अब सबसे पहले आइए देख लेते हैं किस तरीके से हम इस पे एक इमेज सेट करेंगे। अगर हमें इस पे कलर थंबनेल लगाना है तो बहुत ही सिंपल तरीका है कलर थंबनेल लगाने के लिए। ये जो हमने एसेट ब्राउजर बनाया है, जब हम एन बटन दबाएंगे तो इसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे आ जाएगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से हम इसको पूरे नाम को और इसके जो अदर चीजें हैं उनको एडिट कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ पे नाम देना चाहें यहाँ पे इनको चेंज करके कुछ भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ इसका फ्रंट। और इसमें जो सबसे ऊपर की तरफ ये जो फोल्डर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये मेरा थंबनेल का ऑप्शन है। कोई भी इमेज में अगर यहाँ पे क्लिक करूंगा उसको इस पे थंबनेल पे सेट कर सकता हूँ। अब थंबनेल कैसे जनरेट करते हैं आइए देख लेते हैं। थंबनेल जनरेट करने का तरीका बहुत ही आसान है। सिंपली आप यहाँ पे रेंडर व्यू में जाइए और देख लीजिए कि आपका जो कैरेक्टर है वो किस टाइप का यहाँ पे दिखाई दे रहा है। रेंडर में जाके मैं रेंडर इमेज पे अगर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं मेरा जो कैरेक्टर है वो इस तरीके से इसमें दिखाई दे रहा है। जब आपकी इमेज आ जाएगी यहाँ पे इमेज पे क्लिक करना है और इसको सेव एज कर देना है। किसी भी एक फोल्डर बना लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थंबनेल नाम का मैंने एक फोल्डर बना रखा है, इस पे मुझे क्लिक करना है और इसका नाम दे देता हूँ मैं फ्रंट। सिंपली मुझे यहाँ से इसको सेव कर देना है और मेरा जो इमेज है वो वहाँ पे सेव हो जाएगा। इसको यहाँ से मैं कट कर देता हूँ। एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिएगा, एसेट ब्राउजर में जो विंडो है अगर आपकी कम खुली है तो यहाँ पे एन बटन आपका ये काम करना बंद कर देगा। तो हमेशा जो ब्राउजर है उसकी आप यहाँ पे विंडो को अच्छी तरीके से ओपन करें, तब एन बटन दबाएंगे, तब ये हमारा ये खुल के आएगा। थंबनेल यूज़ करना बहुत ही आसान है। सिंपली आपको जाना है जहाँ पे आपने वो थंबनेल इस्तेमाल किया है और सिंपली उसको सेलेक्ट करके लोड कस्टम प्रीव्यू पे क्लिक करना है, मेरा थंबनेल यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से कभी आपका कलर सपोर्ट नहीं करता है तो आप यहाँ पे थंबनेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं इस विंडो को मिनिमाइज कर देता हूँ यहाँ पे, जब जरूरत पड़ेगी तब इसको ओपन करेंगे। अब इसके हम अलग-अलग पोज बनाएंगे और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि अलग-अलग पोज बनाते समय हर बार हमें जो कैमरा है इसका उसी हिसाब से सेट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसमें जो इसका हाथ है इसको वेव कराएंगे, यानी कि इसको हाई कराएंगे। उसके लिए इसमें एक पोज क्रिएट करते हैं। यहाँ पे जितने भी मेरे यहाँ पे अलग-अलग कलर के दिखाई दे रहे हैं इनको हम कंट्रोलर बोलते हैं, जिसकी मदद से हम कैरेक्टर के बॉडी को एनिमेट करते हैं। सबसे पहले येलो कलर के जितने भी मेरे पास में ये कंट्रोलर हैं, ये इसके अलग-अलग बॉडी के पार्ट को अलग-अलग तरीके से एनिमेट करते हैं। इसकी कमर को आपको एनिमेट करना है तो इसकी कमर के कंट्रोलर को सेलेक्ट करना है, आर बटन दबाना है और इस तरीके से आप इसकी कमर को इस तरीके से एनिमेट कर सकते हैं। कंट्रोल जेड करता हूँ। अगर आपको इसका कंधा यहाँ पे हिलाना है तो आप इसके कंधे के रिग को येलो वाले को सेलेक्ट करें, आर बटन दबाएंगे तो इस तरीके से आप इसके कंधे को मूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से जितने भी इसमें येलो कलर के और रेड कलर का जो पार्ट है इससे हम इसके बॉडी को मूव कर सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं हैंड पे एक रेड कलर का हमारे पास में ये वाला कंट्रोलर है, इसकी मदद से मुझे हैंड को सेलेक्ट करना है और जी बटन से मैं इसके हैंड को कहीं पे भी मूव कर सकता हूँ। मूव करने के साथ में यहाँ पे कुछ एरो दिए गए हैं। आपने देखा इसको ऊपर ले जाना है तो मैंने इस वाले कंट्रोलर का इस्तेमाल किया, लेकिन इसको अगर इस तरीके से घुमाना है इसके हाथ को तो हमें ये वाला कंट्रोलर दे रखा है और आर बटन से हम इसके हाथ को इस तरीके से यूं करके घुमा सकते हैं। या फिर इसमें ये कोनी वाला जो ट्विक्स का एक ऑप्शन है, इसकी मदद से हम इसको भी यहाँ पे इस तरीके से इसकी कोनी को उतने पार्ट को ही ये यहाँ से लेके यहाँ तक घुमाएगा। तो ये जो एरो है ये पूरे के पूरे हाथ को घुमा देगा और ये जो आपके छोटे-छोटे ट्विक्स इसमें ब्लू कलर के दिखाई दे रहे हैं ये केवल उस हिस्से को यहाँ पे थोड़ा सा एनिमेट करने के लिए, हिलाने के लिए यहाँ पे बने हुए हैं। तो ये जो ब्लू कलर के जो जितने पार्ट हैं और ये जो ग्रीन कलर के जो पार्ट हैं, इनकी हमें बहुत कम जरूरत पड़ती है, इनकी जरूरत नहीं पड़ती है, तो इनको इसलिए मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ। ए से मैं पूरी रिग को सेलेक्ट करूंगा और ऑल्ट आर और ऑल्ट जी बटन दबाऊंगा तो इससे ये इसमें सारे जितने भी मूवमेंट किए हैं वो इसमें खत्म हो जाएंगे। इसमें जितने भी यहाँ पे रेड कलर के जो ऑप्शन है ये हमारा इनवर्स काइनेटिक के हैं, जिससे हम किसी भी बोन को इनवर्स करते हैं, यानी कि उसको बैक ले जाने का काम हमारा ये करता है। इसको हम बोलते हैं आई के कंट्रोलर्स। तो जितने भी इसमें आई के जिसमें लिखा है ये हमारे मोड़ने का काम करते हैं, हैंड को, पैर को, या जहां भी हमें मोड़ने की जरूरत होती है वहां पे हम इसमें आई के कंट्रोलर का इस्तेमाल करते हैं। जब आप इसमें रिगिंग मैनुअली करते हैं, जो मैंने एपिसोड नंबर 33, 34 में आपको दिखाया, और कोई अजीबो-गरीब कैरेक्टर आप बनाते हैं जिसकी रिग इसमें मौजूद नहीं है, तब ये चीजें अगर आपको नॉलेज में है तो बड़े आसानी से आप उसकी मैनुअल रिगिंग कर सकते हैं। दूसरा इसमें आप देख सकते हैं ये हमारा फॉरवर्ड काइनेटिक है। जब हम किसी हैंड को या किसी पैर को मूव करते हैं तो ये हमारा फॉरवर्ड काइनेटिक उसके विपरीत दिशा में यहाँ पे काम करता है। इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं, जब टाइम आएगा तब हम इसके बारे में बताएंगे। फिलहाल मैं ये एफ के यानी इसके जो ग्रीन वाले हैं इनको यहाँ से बंद कर देता हूँ। तो जो जो एफ के हैं उनको मैं यहाँ से ग्रीन वाले बंद कर देता हूँ। इसका जो छोटा-छोटा जो हिस्सा है उसको ट्विक बोलते हैं, यानी कि ट्विक करके हम इसके छोटे हिस्से को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अलग-अलग टाइप से हमें ये ट्विक्स काम आते हैं, तो हमें अभी फिलहाल इनकी भी जरूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे जितने भी ट्विक इसमें लग रहे हैं उनको ट्विक को यहाँ पे हटा देता हूँ। तो इस तरीके से जो मेन हमारा यहाँ पे रिग है, आई के वाला जो है वो मुझे ज़रूरत पड़ेगी। तो जितने भी आई के हैं वो यहाँ पे ऑन होने चाहिए, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा जो कैरेक्टर है सबसे पहले हैंड को ऊपर करे और उसमें हैंड को ऊपर करने के बाद में हेलो करके दिखाए। तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक पोज बनाना पड़ेगा। पोज बनाना बहुत ही सिंपल है। तो हैंड का जो कंट्रोलर है उसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करूंगा, जी बटन दबाऊंगा, क्योंकि मुझे ये हैंड बिल्कुल ऊपर स्ट्रेट ले जाना है तो ये जेड बटन दबा के ये हैंड को ऊपर की तरफ ही इस तरीके से ले जाएंगे। अब इसमें एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि इसमें आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे स्ट्रेचिंग कर रहा है। ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी। अगर मुझे ये स्ट्रेचिंग वाला ऑप्शन हटाना है, सबसे पहले मुझे जाना पड़ेगा आइटम में, और जिस कंट्रोलर को आप सेलेक्ट करेंगे वहां पे इसके सारे ऑप्शन आ जाएंगे।
तो जहाँ जहाँ भी आपको स्ट्रेचिंग हटानी है तो सबसे पहले आई के स्ट्रेच पे यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है इसको यहाँ पे जीरो कर दीजिए, जिससे मेरा जो हैंड है अब ये यहाँ पे स्ट्रेच नहीं करेगा। अब मैं जी बटन दबाऊंगा और जेड बटन दबाऊंगा ऊपर के लिए, तो आप देख सकते हैं इसमें कंट्रोल ऊपर की तरफ चला जाएगा, लेकिन वो इसको स्ट्रेच नहीं करेगा। तो इस तरीके से मैं अपने हैंड को यहाँ तक लेके आऊंगा, फिर दोबारा से जी बटन दबाऊंगा। इस बार मुझे जाना है यहाँ पे एक्स डायरेक्शन में, यहाँ पे रेड वाली एरो पे इस तरीके से इसको लेके जाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक्स मेरा इधर की साइड लेके जाएगा और इसको फिर से मैं जी बटन दबा के इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। अब मुझे ये जो हाथ है इसका ऊपर की साइड में घुमाना है, तो अब मैं रोटेट टूल का इस्तेमाल करूंगा और आर बटन दबा के इसको इस तरीके से यहाँ पे रोटेट करूंगा। और आर दबा के अगर आप एक्स बटन दबाएंगे तो ये एक्स डायरेक्शन में यानी इस तरीके से ऊपर की साइड में रोटेट करेगा। ये जो हमारा रोटेशन है वो लाइन के इस तरीके से घूमता है, यानी उसके चारों तरफ घूमता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको किस एरिया में इसको घुमाना है। इस वाले पोज को मैं जीरो बटन दबा के पहले कैमरे में देख लूंगा किस तरीके से मेरा कैमरा यहाँ पे काम कर रहा है, और उस पोज को मुझे सिंपली यहाँ पे अगर सेव करना है तो एन बटन दबाना है और फिर से अपने Animation वाले ऑप्शन में यानी क्रिएट पोज वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करके इसको सेव कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं एरर आ रही है मेरे पास में, नो की फ्रेम्स वर फाउंड। इसका मतलब ये पूरी की पूरी मुझे ए बटन दबा के सेलेक्ट करनी पड़ेगी, तब मैं यहाँ पे क्रिएट पोज पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो इस तरीके से मेरा ये हाथ को ऊपर करने का एक पोज बन चुका है। साथ के साथ इसका थंबनेल भी हम यहाँ पे जनरेट कर लेते हैं। थंबनेल जनरेट करने के लिए वही तरीका है, सिंपली आपको जाना है रेंडर इमेज पे और यहाँ पे मुझे सेलेक्ट करना है इमेज और सेव एज करके मैं यहाँ पे इसका कुछ नाम दे दूंगा, हैंड अप के नाम से मैं इसको सेव कर देता हूँ। यहाँ पे कट करके वापस से अपने ब्राउज़र में जाऊंगा और यहाँ पे फिर से अपने एसेट ब्राउजर को थोड़ा सा मैं ओपन करूंगा। और अगर आपको इसी एसेट ब्राउजर को ओपन नहीं करना है तो आप सिंपली इसको इस तरीके से रखिए, इस पे माउस लाइए और इस पे क्लिक करके कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबाएंगे तो ये हमारा फुल विंडो में आ जाएगा। अब ये जो फोल्डर है यहाँ इसकी मदद से हम अपना जो थंबनेल है इसको सिंपली इस पे क्लिक करेंगे और इस पे अगर सेलेक्ट कर देंगे तो ये इस तरीके से इसका थंबनेल बन जाएगा। फिर से कंट्रोल के साथ स्पेस बटन दबाएंगे, हम अपनी पुरानी विंडो पे इस तरीके से आ जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट पोज बना लेते हैं। अब मैं दोबारा से इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और फिर से मैं इसमें जी बटन दबाऊंगा और इस तरीके से इसको थोड़ा सा इधर की साइड हिला दूंगा। हिलाने के बाद में फिर से मैं ए बटन से पहले साफ पूरा का पूरा यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और दोबारा से इसमें एक पोज बना दूंगा और उसी तरीके से दोबारा से इसमें एक थंबनेल इसका जनरेट कर लूंगा। इमेज पे जाना है, सेव एज पे क्लिक करना है, इसको मैं दे देता हूँ हैंड अप राइट, सेव कर दूंगा और यहाँ से कट करके फिर से अपनी ये वाली विंडो है इसको कंट्रोल स्पेस से बड़ा करूंगा और इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे इसका थंबनेल मैं यहाँ पे हैंड अप राइट करके इस तरीके से जनरेट कर दूंगा। इस तरीके से वेव करने का, एक हेलो करने का Animation जनरेट हो जाएगा। और अगर आपको ये Animation सेव करनी है तो सिंपली सबसे पहले अपना नॉर्मल पोज पे आएंगे। यहाँ पे मुझे दबाना है आई बटन और location rotation scale custom property, यानी इस पे मैं सेलेक्ट करूंगा तो ये मेरा एक की फ्रेम यहाँ पे बन जाएगा। आप देख सकते हैं एक की फ्रेम यहाँ पे बन गया। इसके बाद थोड़ा सा मैं इसको आगे लेके आऊंगा टाइमलाइन को। इस बार मैं इसके हाथ को ऊपर की साइड में उठाऊंगा इस तरीके से, फिर से आई बटन दबाऊंगा और यहाँ पे दोबारा से क्लिक करूंगा तो ये मेरा यहाँ पे इस तरीके से हाथ उठाएगा। अब नेक्स्ट पोज में मुझे सिंपली इसको वेव कराना है तो अपना नेक्स्ट वाला क्लिक करूंगा यहाँ पे और इस पे आई बटन दबाऊंगा और इसको मैं फिर से एक की फ्रेम यहाँ पे जनरेट कर दूंगा। अब ये जो मेरे लास्ट के दो की फ्रेम हैं वो इसके हाथ हिलाने के हैं। अगर मुझे ये हाथ हिलाने वाले की फ्रेम यहाँ पे डुप्लीकेट करने हैं तो शिफ्ट के साथ मैं डी बटन दबाऊंगा और इनको थोड़ा सा आगे ले जाके इस तरीके से मैं यहाँ पे छोड़ दूं। अब ये यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे हाथ हिला रहा है। और भी अगर आपको हाथ को देर तक हिलाना है तो सिंपली आपको शिफ्ट डी बटन इसमें दबाइए और उसको फिर से आप आगे की तरफ लाके छोड़ दीजिए। अगर आपको और भी चीजें हैं, कोई ऐसा Animation है जिसमें इसको रिपीट करना है तो शिफ्ट के साथ में आर बटन दबाते चले जाइए, ऑटोमेटिकली ये उसी पोजीशन में यहाँ पे रिपीट होता चला जाएगा। अब मैं इसको अगर यहाँ पे प्ले करके दिखाऊंगा तो आप देखेंगे किस तरीके से ये मेरा यहाँ पे हाथ हिलाने की एक Animation को जनरेट कर दिया इसने। अब इस Animation को अगर आप फास्ट और स्लो करना चाहते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो हाथ है हो सकता है आपका थोड़ा सा स्लो चल रहा हो या फिर हो सकता है फास्ट। अगर आपको करना है तो बहुत ही आसान तरीका ये है, जहां भी आपका टाइमलाइन है वहां पे सबसे पहले आपको Animation के स्टार्टिंग में लेके आना है जहां से वो Animation स्टार्ट हो रही है। हो सकता है आपकी Animation बीच में से कहीं से स्टार्ट हो रही है तो आप वहां पे इसको लेके आइए, इस पूरे इसको सेलेक्ट कीजिए यहाँ पे जहां पे इसने हाथ उठाया, उसके बाद इसको वेव किया, उसके बाद हम यहाँ पे स्केल करेंगे, एस बटन दबाएंगे और इसको यहाँ पे इस तरीके से आगे या पीछे या सारे की फ्रेम को हम यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। जितना हम इसको छोटा कर देंगे उतना ये फास्ट हो जाएगा। आप देखेंगे जैसे मैं इसको प्ले करूंगा, आपने देखा किस तरीके से ये थोड़ा सा फास्ट हो गया। और अगर मैं इसको और भी फास्ट करना चाहता हूँ, फिर से एस बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे मैं अगर छोड़ दूंगा तो ये बहुत फास्ट हो जाएगा इस तरीके से। इस तरीके से आप अपनी Animation को यहाँ पे स्लो या फास्ट कर सकते हैं। एस बटन दबा के मैं इसको थोड़ा सा स्लो कर देता हूँ और ये 120 तक इसको छोड़ देता हूँ, तो ये थोड़ा एक सही तरीके से मेरे को वेव करने का एक Animation इस तरीके से दिखाएगा। हेलो हेलो, क्या हाल चाल है। तो ये ऑडियो हम इसमें इसके साथ में डाल सकते हैं। ऑडियो की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, आपको एपिसोड नंबर 40 में जाके आप देख सकते हैं। ये मेरा इस वाले का की फ्रेम है जहाँ पे दोनों हाथ इसके नीचे हैं। इसको मैं शिफ्ट डी बटन दबाऊंगा और शिफ्ट डी बटन दबा के इसको यहाँ पे कॉपी करके आगे की तरफ लेके आऊंगा तो ये मेरा हाथ को वापस से नीचे की तरफ ले जाएगा। तो मैं प्ले करूंगा, देखेंगे आप किस तरीके से इसने हेलो किया, हेलो क्या हाल चाल है, और ये इस तरीके से नीचे ले आया। अगर आपका ये जो टी पोज है इसको आप थोड़ा सा नीचे की तरफ करना चाहते हैं तो आप इसको, इसका जो पोज है उसको थोड़ा सा इस तरीके से हाथ को रख सकते हैं नीचे की तरफ, क्योंकि ये थोड़े से मेरे को ज़्यादा लग रहे हैं, तो मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से रख सकता हूँ। आर दबा के इसको इस तरीके से इसके हाथ को नॉर्मल पोज में लेके आएंगे। और अब मैं इसको ए बटन दबा के पूरे को सेलेक्ट करूंगा और क्रिएट पोज करके इसका एक पोज बना लेता हूं जो मेरा नॉर्मल पोज है। फिर से इसका थंबनेल बना देते हैं। यहाँ पे मैं इस पोज को सेलेक्ट करूंगा और फिर से एक इमेज में जाऊंगा। अब आप देख सकते हैं ये जो मेरा पुराना पोज है उसको यहाँ पे ये कैप्चर कर रहा है। ये मेरा कभी-कभी आप में ब्लेंडर में ये प्रॉब्लम आ सकती है, जो इसमें कुकीज होती हैं वो इसमें सेव रह जाती हैं। जो मैंने नया पोज बनाया है वो मेरा यहाँ पे नहीं आएगा। आप कितनी बार भी इसको इमेज में कर लीजिए, ये यहाँ पे नहीं आएगा। तो इसका जो कोई कोई एक वर्जन होता है जिसमें ये छोटी मोटी प्रॉब्लम आ सकती है, तो उसमें आपको कुछ नहीं करना। ये जो इसका पोज है इसको पोज को एनिमेट करके आपको कहीं पे इसका की फ्रेम बना दीजिए इस तरीके से। तो मैं डबल क्लिक करूंगा और यहाँ पे इसका आई बटन दबा के एक की फ्रेम बना देता हूँ। आपने देखा इस तरीके से मेरा एक की फ्रेम बन गया और इस की फ्रेम से थोड़ा सा मैं टाइमलाइन को आगे लेके आऊंगा और अब मेरा ये यहाँ पे अच्छी तरीके से यहाँ पे दिखा देगा। इसने देखा किस तरीके से इसने मेरा जो इमेज है वो यहाँ पे दिखा दिया। तो Animation को सेव करने के बाद ऑटोमेटिकली ये पोज को पकड़ लेगा और यहाँ से फिर से मैं अपना थंबनेल जनरेट कर सकता हूँ। सेव एज करूंगा यहाँ पे और इसको कर देता हूँ नॉर्मल पोजीशन। सेव करने के बाद में सिंपली आपको उसी तरीके से अपना यहाँ पे जो हमारा एसेट ब्राउजर है इसको कंट्रोल स्पेस से बड़ा कर लेना है एसेट ब्राउजर को, और यहाँ पे अपना फिर से वो थंबनेल यहाँ पे लेके आना है नॉर्मल पोजीशन। तो नॉर्मल पोजीशन मेरा ये थंबनेल आ गया यहाँ पे। फिर से मैं कंट्रोल स्पेस से अपने पुराने विंडो पे आ जाऊंगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Animation है वो मेरी यहाँ पे ए बटन दबाऊंगा तो ही दिखाई देगी। अगर आप ए बटन से पूरा सेलेक्ट करेंगे तो ही आपकी Animation दिखाई देगी। तो इस चीज का आपको विशेष ध्यान देना है। कभी-कभी नए जो बंदे हैं उनको यहाँ पे प्रॉब्लम आती है, वो वहां पे क्लिक करेंगे तो आप कह दें-, कहेंगे कि यहाँ पे जो Animation है वो दिखाई नहीं दे रही। कोई भी Animation आप जिसमें सेव करते हैं, जब आप उसको सेलेक्ट करेंगे तभी वो Animation आपको नीचे की तरफ दिखाई देगी, या फिर आपका जो ये जो टाइमलाइन है ये कभी-कभी नीचे की तरफ भाग जाता है इस तरीके से, तो भी ये Animation यहाँ पे गायब हो जाती है। इस चीज का आपको विशेष ध्यान रखना है। ए बटन दबा के मैं सारी Animation देख सकता हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले जो मुझे की फ्रेम मूव करने के शॉर्टकट हैं वो अच्छी तरीके से आने चाहिए। जो मेरी एरोज की होती हैं कीबोर्ड में वो यहाँ पे काम करती हैं और अप डाउन से मैं अपने की फ्रेम पे यहाँ पे मूव कर सकता हूँ। अप वाला बटन दबाऊंगा तो ये इस तरीके से आगे की तरफ मूव करेगा की फ्रेम पे, और डाउन बटन दबाऊंगा तो ये नीचे की तरफ। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से हम की फ्रेम को ओवरराइट करते हैं। ए बटन दबाऊंगा तो मुझे ये की फ्रेम यहाँ पे दिखाई देंगे, और मान लीजिए किसी पोज को आपको ओवरराइट करना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो इसका हाथ है वो यहाँ पे काफी इसमें एरिया ले रहा है। अब मैं चाहता हूँ जो मैंने नॉर्मल नया पोज है वो इसको मैं इसके ऊपर ओवरराइट करना चाहता हूँ। अगर मैं अप बटन दबाऊंगा अप एरो का तो ये इस तरीके से आगे की तरफ जाएगा, डाउन वाला बटन दबाऊंगा तो इस तरीके से ये डाउन वाले की फ्रेम पे मूव होगा। बड़े आसानी से हम यहाँ पे इस वाले की फ्रेम पे आएंगे और इसको ओवरराइट करने का तरीका बहुत ही आसान है। दोबारा से अपना पोज पे क्लिक कर दीजिए और फिर से आई बटन दबाइए और लोकेशन रोटेशन वाले पे क्लिक करूंगा तो अब ये जो है इसने जो हमारा फ्रंट वाला पोज था उसके ऊपर इसने इसको ओवरराइट कर दिया। अब इसमें अगर इसके नाम आपको चेंज करने हैं, मान लीजिए आपको अगर कुछ भी चीज़ एडिट करनी है या इसको चेंज करना है, तो ये हमारा एसेट ब्राउज़र में यहाँ पे कोई भी चीज़ एडिट होगी, डायरेक्टली आप यहाँ से नहीं कर सकते। इसके लिए अपना कंट्रोल स्पेस करके एसेट ब्राउज़र को बड़ा कर लीजिए। किसी का भी अगर आपको नाम चेंज करना है, मान लीजिए इसने जो हैंड है ये आपको नाम चेंज करना है, तो नेम पे आप यहाँ पे डाल सकते हैं हैंड अप। सिर्फ इस पे क्लिक कीजिए और इस तरीके से हैंड अप राइट, आप जो भी नाम यहाँ पे डालेंगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो जाएगा। कोई भी पोज अगर आपको डिलीट करना है तो राइट क्लिक लेना है और यहाँ पे क्लियर असेट पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा पोज यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। अब इसमें एक और फीचर है जो मैं आपको बताना चाहूँगा जिससे आपकी Animation और भी आसान हो जाती है। इसमें एन बटन दबा के मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर लेता हूँ। तो आपने यहाँ पे देखा मैंने एक पोज बनाया है जिससे ये अपना डबल क्लिक करूंगा तो ये हैंड ऊपर कर देगा। हैंड ऊपर करने के बाद मैं चाहता हूँ कि ये, ये वाला हैंड ना होके इस वाले हैंड को ऊपर करे, तो इसमें मेरे पास में एक ऑप्शन मिल जाएगा फ्लिप पोज का। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी मैंने यहाँ पे पोज बनाया होगा, अगर मैं उसको फ्लिप करना चाहता हूँ, यानी लेफ्ट साइड की बॉडी में कुछ भी पोज मैंने बनाया है उसको मैं फ्लिप करके दूसरी साइड की बॉडी में लाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे फ्लिप का इस्तेमाल कर सकता हूँ। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे और अप्लाई पे क्लिक करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पे ये वाले हैंड की जगह दूसरा हैंड इसमें फ्लिप हो जाएगा। और आप यहाँ पे इसकी Animation को सेव कर सकते हैं आई बटन दबा के। कर्सर को मूव करके पहले अपना जो ये टाइमलाइन है इसको हमेशा मूव कर लीजिए, अदरवाइज ये अपना वापस उसी पोजीशन में आ जाएगा। और यहाँ पे लाने के बाद में आपको फिर से अप्लाई करना है इसको, और आई बटन दबा के इसको मैं यहाँ पे एक की फ्रेम बना सकता हूँ इस तरीके से। तो ये सेव हो चुका है। सेव होने के बाद मैं यहाँ से बेशक इसको फ्लिप वाले को हटा सकता हूँ और अब मैं इसको प्ले करूंगा तो आप देखें किस तरीके से ये इसने दूसरा हाथ यहाँ पे उठा दिया। तो किसी भी पोज को आप इस तरीके से फ्लिप कर सकते हैं। ये भी इसमें एक काफी अच्छा फीचर है। तो इस तरीके से अगर आप इसमें फेस रिग का इस्तेमाल करते हैं तो इसकी आंख, नाक ये सब भी यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं। फेस रिग का जब हम क्लास करेंगे तब मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। अभी इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी। उसमें से कुछ इस तरीके से हैं, जैसे ही आप इस कैरेक्टर को किसी सीन में ले जाते हैं या किसी दूसरी फाइल में ले जाते हैं तब ये जो रिग है ये आपको प्रॉब्लम करेगी और ये जो लाइब्रेरी है ये भी वहाँ पे आपको एक्सेस नहीं होगी। तो किस तरीके से अपने कैरेक्टर को एक फाइल से दूसरी फाइल में ले जाते हैं और किस तरीके से ये जो लाइब्रेरी है उसको भी हम दूसरी फाइल में जाके इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। फिलहाल के लिए अपनी दूसरी लाइब्रेरी पे आ जाते हैं और उनको क्रिएट करना समझते हैं किस तरीके से उनको क्रिएट किया जाता है। तो हमारी दूसरी यहाँ पे लाइब्रेरी है मल्टी यूज Pose library. तो दूसरी तरह की Pose library को समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक सिंपल वाला कैरेक्टर ले रखा है जिसको अधिकतर यूट्यूब के सिंपल Animation में इस्तेमाल करते हैं।
यहाँ पे मुझे सिंपली इसकी जो रिग है उसको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करना है यहाँ पे, और दोनों तरह की Pose library आपको पोज मोड में मिलेंगी। इसके बाद जब हम इसके पोज मोड में जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑब्जेक्ट डेटा प्रॉपर्टीज जो है, इस पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद में यहाँ पे Pose library करके एक ऑप्शन मिलेगा ऑब्जेक्ट डेटा प्रॉपर्टी में। ये जो Pose library है जब आप इसको खोलेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू का। तो यहाँ पे हम इसके मल्टी यूजेबल पोज बना सकते हैं और उसको एक कैरेक्टर से दूसरे कैरेक्टर में बड़े आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे करते हैं आइए देख लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं इसको न्यू पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा यहाँ पे दिखा देगा एक विंडो जहाँ पे मुझे साइड में प्लस का एक आइकन दिखाई देगा। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि इसमें जो साइड बार है इस पे टिक कर देना है ब्लू कलर का, और यहाँ पे इसका कुछ नाम दे देते हैं। मैं इसका नाम दे देता हूँ जोजो। कभी भी आपको अगर पोज बनाना है तो हमेशा सबसे पहले इसके पूरे रिग को ए बटन दबा के सेलेक्ट करें। उसके बाद में आप यहाँ पे पोज बनाएं। जैसे ही मैं यहाँ पे प्लस का बटन दबाऊंगा ये मेरा ऐड करने के लिए बोलेगा एक पोज को, और ऐड करते ही यहाँ पे ये पोज ऐड हो जाएगा। इस समय जो इसके कंडीशन होगी कैरेक्टर की वो या कंडीशन मेरी इसमें सेव हो जाएगी। इसको मैं नाम दे सकता हूँ टी पोज। नाम डालने के बाद आपको सिंपली अलग जगह पे क्लिक कर देना है और मेरा यहाँ पे ये पोज सेलेक्ट हो चुका है। ये पोज इसमें सेव हुआ है या नहीं, इसके लिए मैं सिंपली इसके बाजू का एक यहाँ से इसको जी बटन दबा के इस तरीके से मूव करूंगा। चेक करने के लिए मैं सिंपली यहाँ पे एक बटन दे रखा है, इधर साइड में सर्च का एक बटन है जिसको हम अप्लाई वाला बटन बोलते हैं। यहाँ पे अप्लाई Pose library, इससे हमारी जो पोज है वो इसमें अप्लाई होता है कैरेक्टर में। तो मुझे सिंपली इस पर क्लिक करना है तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो उसका हाथ है वो टी पोज में आ गया। तो इसका मतलब यहाँ पे मेरा टी पोज इसमें सेव हो चुका है। तो सबसे पहले इसका पोज बना लेते हैं। पोज बनाने के लिए मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा। जैसे मैंने बोन में आपको बताया था कि अगर हम एक साइड का कोई भी काम करते हैं दूसरी साइड का ऑटोमेटिकली उसमें होने लगता है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है जिसको हमने रिगिफाई में इस्तेमाल किया था। इस ऑप्शन को कहते हैं मिरर ऑप्शन। इससे आप जो भी एक साइड करेंगे वो दूसरी साइड ऑटोमेटिकली होने लगेगा, उसमें आपको बार-बार मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो मैं इस यहाँ से इसको टिक कर देता हूँ। अब मैं इसकी जो बाजू है इसको पकड़ के इसको नीचे करूंगा और इसको नॉर्मल पोज में लाने की कोशिश करूंगा। सिंपली आपको यहाँ पे ये जो इसका हाथ है इसको सेलेक्ट करना है। एन बटन दबा के सबसे पहले इसका स्ट्रेच यहाँ से हटा लीजिए। स्ट्रेच आपको यहाँ पे ऑप्शन में मिलेगा आई के स्ट्रेच, यहाँ इसकी वैल्यू वन मिलेगी, इसको हमेशा आपको ज़ीरो कर देना है, नहीं तो ये अगर मैं इसको वन कर दूंगा यहाँ पे और इसको स्ट्रेच करने की कोशिश करूंगा जी बटन दबा के, तो ये इस तरीके से स्ट्रेच हो जाएगा। तो इस स्ट्रेच को ख़त्म करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे ये वैल्यू स्ट्रेच वाली ज़ीरो कर देनी है। अब मैं इसको पकड़ के यहाँ पे खींचूंगा तो ये यहाँ पे कोई भी इसमें स्ट्रेचेबल मूवमेंट नहीं होगा। अब इसकी बाजू को नीचे हमें लाना है। सबसे पहले इसको थोड़ा सा जी बटन दबा के इस तरीके से मोड़ लीजिए और नीचे की तरफ यहाँ पे लेके आइए। नीचे की तरफ आप जब लाएंगे तो इसके जो बाजू हैं वो अंदर की तरफ इसमें घुस जाएंगे, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं यहाँ पे डिसबैलेंस थोड़ा सा हो रहा है। उसके लिए यहाँ पे मेरे पास ये एरो दे रखे हैं, इन एरो की मदद से आपको इसकी बाजू को इधर की तरफ घुमाना है, यानी कि आर बटन दबाएंगे हम और इस तरीके से यहाँ पे इसको शर्ट में जो घुसा हुआ था वो इस तरीके से सही हो जाए। अब मुझे इसका ये नीचे वाला सेलेक्ट करना है और जी बटन दबा के इसको नीचे की तरफ खींच देंगे। हल्का सा इसमें मोड़ ये रखें ताकि मेरा जो कैरेक्टर है इसके हाथ यहाँ पे मुड़े हुए लगें, और आर बटन दबा के इसको मैं इस तरीके से रोटेट करके इसको सिंपल पोज में लेके आऊँगा। और हमेशा पोज कंप्लीट करने के बाद में ए बटन से पूरी रिग को इसको सेलेक्ट करना है, उसके बाद में ये पोज बनाना है। ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान रखनी है, अगर आप ये भूल जाएंगे तो आपका पोज जो आपने यहाँ बनाया है वो गड़बड़ हो जाएगा। तो सिंपली मैं यहाँ प्लस बटन पे क्लिक करूँगा और ऐड पे क्लिक करूँगा तो ये मेरा नॉर्मल स्टैंड यहाँ पे मैं लिख दूंगा नॉर्मल स्टैंड। तो मेरा दूसरा पोज इसमें ये सेव हो जाएगा। मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और चेक करने के लिए मैं टी पे क्लिक करूंगा इस बार, और यहाँ पे जो इसमें ऑप्शन है ये अप्लाई वाला, इस पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा टी पोज में आ जाएगा। नॉर्मल में अगर मैं क्लिक करके इसमें अप्लाई पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। इस तरीके से अलग-अलग तरह की सिटिंग करने के और बैठने उठने के हर तरह के पोज आप इसमें बना सकते हैं। तो इस तरीके से मेरे एक कैरेक्टर का जो पोज है वो यहाँ पे इस यहाँ पे सेट हो चुका है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं दूसरा कैरेक्टर भी इसमें लेके आऊँ, तो सिंपली आपको जहाँ भी आपने वो कैरेक्टर बना रखा है वहाँ पे जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा एक कैरेक्टर बना हुआ है। जब भी हम यहाँ पे रिगिफाई एड ऑन इस्तेमाल करते हैं तो हमारी दो तरह की रिग उसमें बन के आती हैं। एक हमारी होती है मेटा रिग। मेटा रिग हमारी वहाँ पे इस्तेमाल होती है जब हम बॉडी के अंदर बोन को ऐड करते हैं और एडिट करके बॉडी के अकॉर्डिंग उसको सेट करते हैं, तब हम यहाँ पे मेटा रिग का इस्तेमाल करते हैं। और ये जो हमारी है दूसरी, ये हमारी कंट्रोलर रिग है जो मेटा रिग से बनाई जाती है। जब हम एनिमेट करते हैं किसी भी कैरेक्टर को तो ये वाली रिग हमारी Animation के लिए काम आती है। अगर यहाँ पे आप इसकी मेटा रिग को डिलीट कर देंगे और केवल इस वाली रिग को ले जाएंगे तो ये इसमें दिक्कत करेगी। हमेशा मेटा रिग के साथ ही आपको ये लेके जानी है और दूसरी जगह अगर ये प्रॉब्लम करती है तो मेटा रिग से आप इसको दो सेकंड में दोबारा से जनरेट कर सकते हैं। तो इस वजह से आपको सिंपली इसमें क्लिक करना है, इसको सेलेक्ट करना है और कंट्रोल सी बटन दबाना है और दूसरी फाइल में जाएंगे जहाँ पे हमारा पुराना कैरेक्टर था और यहाँ पे कंट्रोल वी बटन दबा दूंगा मैं। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल वी बटन दबा रहा हूँ, ये यहाँ पे इसका पोज चेंज हो जा रहा है और ये यहाँ पे पेस्ट नहीं हो रहा है। इसका रीज़न ये है कि इस समय ये पोज मोड में है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से कंट्रोल जेड कर देता हूँ ताकि मेरा यहाँ पे ये नॉर्मल स्टैंड इसमें रहे।
और वापस से ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे और ऑब्जेक्ट मोड में जाके आपको हमेशा पेस्ट करना है। तो मैं कंट्रोल वी बटन दबाऊंगा और यहाँ पे मेरा ये दूसरा वाला कैरेक्टर आ जाएगा। तो इसको अगर आपका ये एरो नहीं आता है तो सिंपली एक बार यहाँ से इस तरीके से करेंगे और यहाँ पे इसको खींच के मेरा जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे आ चुका है। इस कैरेक्टर की पोजीशन जहाँ भी आपको सेट करनी है वहाँ पे सेट कर दीजिए। मान लीजिए मैं इसके फ्रंट पे इसको रखता हूँ यहाँ पे, ताकि ये आपस में बात करें इस तरीके से। आर बटन दबाऊंगा और जेड बटन दबा के इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से घुमा देता हूँ। जिस समय आप Animation कर रहे होते हैं वहाँ पे आपको इस मेटा रिग की ज़रूरत नहीं होती है। सबसे पहले आप चेक कर लीजिए इसके जो सारे कंट्रोलर हैं वो काम कर रहे हैं या नहीं। इसके लिए मैं यहाँ पे पोज मोड में जाऊंगा यहाँ पे और पोज मोड में ए बटन दबा के इसको सेलेक्ट करूंगा, एन बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे इसके जो कंट्रोलर रिग के जो यहाँ पे ऑप्शन आते हैं वो यहाँ पे नहीं आ रहे हैं। तो इसके लिए कुछ नहीं करना, सिंपली आप यहाँ पे ये जो रिग है इसको डिलीट कर सकते हैं और दोबारा से जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए वापस से ऑब्जेक्ट मोड में चलेंगे। ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद सबसे पहले मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ऑल्ट पी बटन दबाऊंगा और यहाँ से क्लियर एंड कीप ट्रांसफॉर्म कर दूंगा, तो ये मेरा यहाँ से इससे डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब मुझे सिंपली इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। दोबारा से इसका जो रिग है यहाँ पे मैं जनरेट कर लेता हूँ और मुझे सिंपली जाना है अपना ऑब्जेक्ट डेटा प्रॉपर्टी में और रीजनरेट पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे सारे इसके कंट्रोलर आ चुके हैं। अब सबसे पहले बॉडी को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद रिग को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद कंट्रोल पी बटन दबा के इसको विद ऑटोमेटिक वेट्स कर लीजिए। तो जब आप रिग को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे साइड में ये ब्लू कलर के सारे के सारे लेयर हाईलाइट हो जाएंगे तो आप समझ जाइए मेरी जो रिग है वो परफेक्टली यहाँ पे आ चुकी है। अब मैं इसमें जो मेटा रिग है इसको यहाँ से हटा सकता हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। ये वाली जो रिग है इसको आपने ठीक से इधर उधर करके देख लेना है कि वो ठीक से कनेक्टेड है या नहीं। आपने देखा बॉडी से तो ये कनेक्टेड है, इसकी क्लोथ से कनेक्टेड नहीं है। तो यहाँ पे मैं इसके क्लोथ को सेलेक्ट करूंगा, उसके बाद मैं शिफ्ट दबा के इसके रिग को सेलेक्ट करूंगा और कंट्रोल पी से विद ऑटोमेटिक वेट से इसको कनेक्ट कर दूंगा। इस तरीके से मेरा जो यहाँ पे रिग है वो यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है। तो रिगिंग आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, आप मिक्सएमओ से भी कर सकते हैं, मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली भी कर सकते हैं। इसके लिए मैं ऑलरेडी एपिसोड बना चुका हूँ। ये जो दूसरा कैरेक्टर मैंने बनाया है, अब मैं इसमें इसकी लाइब्रेरी में जाऊंगा और यहाँ पे इसको पोज मोड में वापस से जाएंगे। पोज मोड में जाने के बाद फिर से अपना लाइब्रेरी में आ जाते हैं, Pose library में, और यहाँ पे इसमें एक न्यू करके मैं यहाँ पे एक जनरेट कर देता हूँ। इसका नाम भी मैं कुछ नाम दे देता हूँ, यहाँ पे इसका नाम दे देता हूँ मैं मैरी। फिलहाल मैं ए बटन दबा के सबसे पहले इसमें जो प्लस वाला जो है वो हमेशा आपको जो टी पोज है इसको सेव कर लेना है। अब आपने देखा कि इसमें जो मैंने कैरेक्टर था पहला वाला, इसमें नॉर्मल पोज बनाया था। अब मैं चाहता हूं कि वही नॉर्मल पोज मैं अपने इस वाले कैरेक्टर में इस्तेमाल करूं, तो वो कैसे करेंगे आइए देख लेते हैं। सबसे पहले तो मुझे इसको ए बटन दबा के सेलेक्ट करना है पूरे को, और यहाँ पे आपको साइड में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो ये मेरा जो आइकन है यहाँ पे, इस पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो ये मुझे बता देगा इस समय मेरे कितने इसमें कैरेक्टर बने हुए हैं। यहाँ तक कि अगर आपने इसमें कोई अलग से कोई कैरेक्टर बना के डिलीट भी कर दिया होगा तो वो भी कैरेक्टर आपका इसमें आ जाएगा। और जो Pose library जो मैंने आपको पहले बताई थी सिंगल Pose library, उसके भी यहाँ पे कैरेक्टर सारे आ जाएंगे। अगर आपको लगता है इसमें बहुत ज़्यादा खिचड़ी पक रही है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना, इसमें से जो एक्स्ट्रा चीज़ें उनको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। डायरेक्टली आप इसको यहाँ से डिलीट नहीं कर सकते। अगर आप यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको ये जो आइकन है ऊपर की साइड में थंबनेल में आउटलाइनर है, इसमें एक आइकन है, इस पर क्लिक करना है और ब्लेंडर फाइल पे जाना है। सबसे पहला जो ऑप्शन है इसमें एक्शंस का, जितनी भी सारी हमारी Animation होती हैं वो यहाँ पे आ जाती हैं और इसी सेक्शन के अंदर वो सेव होती रहती हैं। एक्स्ट्रा है तो मैं इसको राइट क्लिक लूंगा और यहाँ से डिलीट कर दूंगा इस तरीके से, तो ये मेरा यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। फिलहाल मैं वापस से इसमें यहाँ पे व्यू लेयर्स पे क्लिक करूंगा तो मेरी सारी चीजें इसमें वापस आ जाएंगी। तो अब मुझे इसका पोज अगर इस्तेमाल करना है, सिंपली इस पे क्लिक करना है और अपना जोजो वाला जो पोज है वो यहाँ पे क्लिक करूंगा तो उसके सारे पोज यहाँ पे मेरे पास आ जाएंगे। तो ये जो नॉर्मल स्टैंड पोज है ये मुझे यहाँ पे यूज करना है इसका, तो सिंपली मुझे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं अप्लाई पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे उसका जो पोज है वो ऑटोमेटिकली मेरे कैरेक्टर में यहाँ पे इस्तेमाल हो चुका है। तो फिलहाल मेरा ये नया पोज मान लीजिए बन गया है और मैं इसको सेव करना चाहता हूँ फिर से, तो मैं ए बटन दबा के सबसे पहले इसको सेलेक्ट करूंगा और फिर से अपनी वापस प्रोफाइल में जाऊंगा मैरी वाली, और मैरी वाली प्रोफाइल में जाके यहाँ पे सिंपली मुझे प्लस का बटन दबा देना है और यहाँ पे मुझे नाम दे देना है इसका नॉर्मल पोज। अलग मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये मेरी इसमें सेव हो जाएगी। अब मुझे टी पोज पे जाना है तो सिंपली इस पे क्लिक करना है, इस तरीके से टी पोज बन जाएगा और ये मेरा नॉर्मल पोज बन जाएगा। इस तरीके से आप किसी भी कैरेक्टर का जो भी आप पोज इसमें इस्तेमाल करना चाहते हैं वो दूसरे कैरेक्टर में इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर मुझे इस इनको बात करते हुए दिखाना है तो मान लीजिए थोड़ी सी मैं Animation भी इसमें करके दिखा देता हूँ आपको। तो बार-बार जैसे हैंड जो होता है वो बात करते समय ऊपर की तरफ जाता है, तो सबसे पहले मैं इसके पोज मोड से बाहर आऊँगा मैरी के, और जोजो वाले के जो पोज मोड है उसमें मैं जाता हूँ और इसमें एक नया पोज बना लेता हूँ जिसमें ये जी बटन दबा के इसका जो हैंड है वो ऊपर की साइड में यहाँ पे मूव करेगा। सबसे पहले मैं इसका जो Animation है उसको यहाँ पे कर देता हूँ, तो आई बटन दबा के लोकेशन रोटेशन पे क्लिक करूंगा तो ये इसकी Animation सेव हो जाएगी। तो ऊपर एक्स वाला बटन है इसको मैं हटा देता हूं ताकि ये मेरा एक साइड ही यहाँ पे काम करे। तो अब मैं इसमें जी बटन दबा के इसके जो हैंड है इसको आगे लेके आऊंगा, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसको आर बटन दबाऊंगा, इस तरीके से इसको आगे लाऊंगा। ये इसमें अंदर की साइड में घुस रहा है यहाँ पे, तो इसको हल्का सा मैं इधर की साइड में कर दूंगा इस तरीके से। तो इस तरीके से मैंने इसका जो हैंड है वो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे सेट कर दिया है। इसको हैंड अप करके मैं एक पोज बना देता हूँ। पोज बनाने से पहले सबसे पहले ए बटन दबाइए पूरे को, और प्लस का बटन दबा के यहाँ पे हैंड अप लिख दीजिए, H A N D hand up. अब यहाँ पे आप चेक कर लीजिए, मान लीजिए नॉर्मल पोज में ये है तो मैं अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करूंगा, ये नॉर्मल पोज है, और हैंड अप करना है इसको तो हैंड अप पे क्लिक करूंगा तो इस तरीके से ये हैंड अप कर देगा। ए बटन दबाऊंगा तो आपने देखा कि इसके नॉर्मल पोज पे ऑलरेडी मैंने यहाँ पे की फ्रेम बना रखा है। अब मैं थोड़ा सा आगे लाऊंगा इसको और ये जो मैंने हैंड अप किया था इसको मुझे वापस से नीचे ले जाना है हैंड को ऊपर करके, तो इसलिए मैं शिफ्ट डी बटन दबाऊंगा इसको और थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पे लेके आऊंगा इस तरीके से। आप ये जो हमारा ये येलो कलर दिखा रहा है इसका मतलब ये जो की फ्रेम है वो सेम टाइप के की फ्रेम है। अब कहीं बीच में मैं इसमें जो हैंड है इसको ऊपर लाना चाहता हूँ तो सिंपली पहले मैं और हैंड अप पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा हैंड अप कर देगा। अब मैं ए बटन दबाऊंगा दोबारा से और एक की फ्रेम यहाँ पे बना देता हूँ। ये मेरा हैंड अप का एक की फ्रेम है, इसको मैं शिफ्ट डी बटन दबा के कितनी देर मुझे ये रखना है उतनी देर के लिए मैं यहाँ पे इसको आगे की तरफ बढ़ा दूँ। तो इस तरीके से अगर मैं इसको यहाँ पे प्ले करूंगा, हेलो क्या हाल चाल है, तो इस तरीके से ये अपना हैंड ऊपर करके नीचे लिया है। और अगर मैं आप इसको स्केल करना चाहता हूँ, इसकी स्पीड को बढ़ाना चाहता हूँ, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सभी को सेलेक्ट करना है, एस बटन दबाना है, उसको थोड़ा सा पीछे करेंगे इस तरीके से, इसकी जो स्पीड है वो यहाँ पे कंट्रोल हो जाएगी। आगे करेंगे तो वो धीरे हो जाएगा, पीछे करेंगे तो वो तेज हो जाएगा। अब मैं इसको प्ले करूंगा, हेलो क्या हाल चाल है, तो इस तरीके से आप इसके अलग-अलग पोज बना सकते हैं और यहाँ पे इसको एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ज़्यादा परफेक्शन नहीं किया है, वरना आप इसके हैंड को अच्छी तरीके से यहाँ पे आगे की तरफ ला सकते हैं और उसको एनिमेट कर सकते हैं। वीडियो काफी लंबी जा रही है तो इसलिए वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए नेक्स्ट एपिसोड में कुछ यहाँ पे प्रैक्टिकली Animation करके दिखाऊंगा और साथ में ही हम कुछ Animation के एड ऑन भी जानेंगे जिसकी मदद से हम अपने जो Animation है उसको बहुत ही आसान कर सकते हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे किस तरीके से कैरेक्टर चलता है, किस तरीके से कैरेक्टर बात करता है, किस तरीके से कैरेक्टर मोटरसाइकिल चलाता है, किस तरीके से गाड़ी चलाता है। ये सारी चीजें हम नेक्स्ट Animation में प्रैक्टिकली देखेंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.